शुभा बिहादी ओम स्वास्ति प्रजाब्याह परिपाल यंताम नैये नमारे गेन गतम महीशा कोब्रा मले ब्याह सुभमस्तु नित्यम लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु सच्चिदानंदरूपाय विश्वत्पत्यादिहे तवे तापत्रय विनासाय स्रेक्रेष्णाय वयं नमाह समात्रणी दर्शक ब्रेंद इमेज च्यानल को सुभविहानी कारेक्रम मार्फत आमी उपस्थीत बहिशाके का चौं। आमी ले स्रीमत भगवत गीताको बारेमा निरंतर विचार बिमर्ष गरी डाखेका चौं। गीताको अंतिम अध्याय अठारम अध्याय में जब संपुर्ण विशाय में बगवान श्रीक्रिष्णाले उपदेश करीशाके पछी। ती प्रत्य कर्म गर्ने व्यक्ति करता रती करता का तीनोटा श्रूप साथ्विक करता, राजश करता रत्तामश करता। गर्यर तीन प्रक्रितिका करता को बारेमां, करता को लक्षण को बारेमां और जुनलाई बतावनुग। तेस पछे, कुने पनी आमिले गरेके अप्रत्य कर्म हरू, ती कर्म को संपन्न, त्यो कर्म को संपन्न ता लाई अर्था त्यो कर्म को विधी लाई। आमिले अत्यांत विचार पुर्भक गर्नुपर्दा छों। किनवने यो संशार, यो मानव जीवन आमिले जुन प्राप्ता करेका छों। यो मानव जीवन प्राप्ति संग है। आमिले अपना निश्चित कर्म हरू संग संग है लिएर आयका हूं। और जती पनी यो सुन्दर स्रिष्टी चा यो संशार को स्रिष्टी यो स्रिष्टी बित्र जती पनी प्राणी हरू छन। ब्रिक्ष्य बनस्पति हरू छन। अथवा बनौं जती कुर्याको यो संशार मा स्रिष्टी बायको चा उत्पत्ति बायको चा। यो ब्रह्माजी को यो सुन्दर स्रिष्टी मा प्रत्यक स्रिष्टी को उपयोगिता छो। र प्रत्यक का प्रत्यक प्राणी का आपना आपना कर्महरू छन। र त्यो जुन्य उटा यो संशार मा आईशके पछे आपनो जीवन को यात्रा लाई बनी जसरी यो सुन्दर संशार सुन्दर स्रिष्टी छो। तदन रूप आमरो जीवन को यात्रा पनी तेस्ताई योटा नदी सलललललल बगे जस्ताई आमरो जीवन लाई पनी तेही योटा यात्रामा त्यों मार्गमा आमिले अगाडी पड़ावनु पर छो। इसास्त्रहरु वने का केबल हमिलाई तेही सत मार्गमा इन्नको लागी प्रेरित गरने त्यों सत मार्ग देखावने रजसले करदा खेरी। प्रतेक मनुष्यको जीवन समुझ्ज्वल बनोष। अमरो जीवन आनंद माय बनोष। कल्यान माय बनोष। यहां हम्रा रिशी महरशिहरु ले लाम तपश्या बाट प्राप्तगरिको योग्यान। जसले यहुटा जीवन लाई अगाडी बन्न रत्यों अगाडी बन्न यहुटा सही बाटो प्रदान गर्छौ। कि तेस्ता इती प्रत्य कर्म गर्धाखेरी कर्म को बारे मैं रत्यों कर्म को करता को बारे मैं बताई सके पछिए यहां। फेर त्यों करता को बुद्धी को बारे मां अब त्यस्पाचे क्ये कुरा को क्ये कुरा मां हामी विचार गरनू पादा छा जुन विशय अरू अमरो जीवन मां और हामरा प्रत्यक ब्यबाहार अरू मां जोडिये का विशय हुंचन। जसलाई विचार गरेर आमि आपना करमा मां प्रप्रित्त वुद्धा खेरी सहस्ता को अनुभाब गर न सकीन छुन। तिनेई विशय तेस्तेई शास्त्रिये विशय लाई आमिले अधार मानेर यहां चर्चा गरी राखे का छू। यहां संसार मां बाईरा हेरदा खेरी जती देखियेको छू। ते तीले मात्रई संसार चलेको छाईन। जसरिये उटा बिद्ध्यूत को तार आमिले बाईरा बाट यहरदा केरी तियो बिजूली को तार देखिन छू। तर तियो तार मारफत आई राखे को तियो विद्ध्यूत। तियो विद्ध्यूत। जबाव बत्ती जोडी शाके पाछी मात्रई तार मां विद्ध्यूत। विद्ध्यूत आई राखे को छा वर्णेकूरा थावन। तियहां हेरेर मात्रे तियो विद्ध्यूत। तार मां छाकी छाईन। वन्ने कुरा छुट्ट्याओन शाकिन तई अर्था तिहां परिक्षण को स्पर्षण को अबसेक्ता हुँँछ तेस्ते गरी यो जगत्मा पनी आमीले देखेका कर्ममा यहुटा बाईहय क्रिया हुँछ और को आंतरीक क्रिया हुँछ ती दुई पक्षला है आमीले विचार खरणू पर छेँ आम रों सरिरले काम गडरी राखे को चा आमिकुनया कुनये काम मा प्रभृत्त बही राखे काच हूँथ यहां पनी यहुटा आम्यो सरीर को स क्रियता चांओ शरीलक्रीयासी बही राखेकए चा बने हुँछ और को आमरो भित्र बाट यो शरीर लाई क्रियासील बनावने इस लाई उर्जा दीने इसमा प्रेरना दीने रामिलाई कुने पनि कर्ममा प्रबृत्त बन्न लगावने त्यो तत्वा त्यो तत्वा जुन तत्वा लाई बिविन रुपमा आमिले पुझन सक्षों तेस्ते ही आमि भित्र मन चा आमरो बुद्धी चा त्यो मन रा बुद्धी को पनि अमरा कर्म गर्दा खेरितिन को यद्धे भी आकार मतिनलाई देखना सकी दाइना पर शबय बंदा बड़ी प्रभाव तेही मन रा बुद्धी को तेसो बाईर यो अध्यात्म ले अर्थात्यो श्त्रीमत भगवाद गीता ले अमिलाई केवल यहां बाईर हमले आखाले देखेको यो बहुतिक जगत को मात्रही यले ब्याख्या गरेको छईना यहां यो बहुतिक जगत केको आधार मा संचाली छो अमिले देखेको यो बहुतिक संचार कसरी चली राखेको छा हम्रों शरीर ले कशरी काम गरी राखेको छा तेसलाई पनी जसलाई आध्यात्मिक ग्यान बनेर बनीच तेसले त्यों करता पन को बाई है श्ववाब को बारे में चित्राण गरीशा के पच्छी यहां फेरी बन्न होंचा बुद्धेरे भेदम द्रितेस्चैवा गुणत स्त्रिविदम पुनहा बुद्धेरे भेदम द्रितेस्चैवा गुणत स्त्रिविदम स्निडू प्रोच्यमा नमसे सेणा प्रिथक त्वेन दनन्जया प्रोच्यमा नमसे सेन प्रिथक त्वेन दनन्जया ये धनन्जया अब अर्जुनलाई बन्नोंच यहां धनन्जया बनेर अर्जुनलाई कि अर्जुन आधी पांडवरु ले अर्थात अर्जुनले देरे राज्यहरु संग देरे राज्यहरु माथी विजाय प्राप्त गरेर आपनों स्वामित्वमा लिये का धिये तेस कारण अर्जुनलाई दनन्जया वनियक रो युटा बाईय जगत माथी को बिजाया उन्च युटा आपू माथी को आपू भीत्रको बिजाया उन्च सबय भंधा ठूलो बिजाया शबय भंधा ठूलो जीत आमिले आपूले आपूलाई जीत नूऊ तेस कारण भगवानिस्टिरख्रिश्णा ले बन्नुबाएको छा आत्माई वा यात्मनों बंदुहुँँआत्माई बरिपुरात्मनहुँआ तिमी आपूनाई आपूनों बंदु हूँ तिम ही आप न आपनो शत्रू हव। वा। तीश्चान त्यों कुर अधि पनी विचारखर्नको लाघी। यहाँ भन्य होनद ज हुँंहूँँए। अपा मिले भिविन्य कर्म को बारे मां यज्यको बारे मां कर्था को बारे मां तीन को श्मरूप को बारे मां बताई सकी पची। बुद्धे र भेदं दृतेसचाईव तियों बुद्धिका पनि तिस्तै गरी भेदरू र दृतेसचाईव दृती पनेको धैरिया अभी वित्र होने गूड यद्धेपी बाईर आकारमा न देख्खे पनि जुन गूणले जुन बुद्धिको कारांडले अमिले बिविन्न क प्रत्यक कारियहरू शम्यम्ता पुरुबाग गर्नशक्द छौँ ती त्यो धैरिया का गुण का पने त्रिविदम्स्त्रिणु तिन ती नोटा प्रकार छन तिनको बारेमा पने मैं लिगली बताहूं छू कोशरिए बताहूंछू ती प्रत्यक भेदलाई छुट्टा छुटधाई गरेर पुण्यमानमसे सेन अब मैं लिगले एस्तरी बताहूंछू क्योकि असेSON top on तिन-तिन प्रकार, दृती र बुद्धी का तिन-तिन प्रकार को बारेमें मैं येस तरी बताऊंचु जुन कुरा मैं बनीशाके पछी अब त्यसको बारेमें ती मिलाए अरुकुरा जानना आवस्च्यकून देड़ुनु यहां येस्तो महत्तो पुर्ण कुराको उपदेश गर्णुबो कि याजि ग्यात्वा मुनै अहस्वारे में जुन कुरा लाई जाने र रिसी हरु शबहई रिसी हरुले परम शांथीको अनुभूति करें र जुन गयानलाई जानी सके पछी, जुन कुरालाई जानी सके पछी, सणसार माँ जानना परने और को केई कुरा बांकी रहं धाईना। तेस कारण आमी ले आमरो आमी भित्रको बुद्धी रतियो ध्रिती को बारे में बने आमी ले बोध गर्नू परछा। थी पनी आमी भित्रका महत्त पुरुण जी जुन और आपनू मनन गर्दा खेरी, जीवन को चिंतन गर्दा खेरी। आमी ले इसता यावत विशाय माथी पनी बोध गर्ना अवस्चे कुँँछा। सर्वे भबंत शुखि नहां, सर्वे संत निरामया, सर्वे भद्राणी पस्यांत। माकस्चे दुखबाग बवेत, अजुररको देन शुबाहोस, तन्यवाद। नमस्कार, तपाईको आजमा स्वागत्छा मजोतिस आचारे नाराण प्रशाद भंडारी। संदै जही दैनिक पंचांगर राशी फलको साथ मा उपस्तित वहिशागे कुछू। शुरू करूं आजको पंचांग बाठाव। आज विक्रम संबाद देजार अशी बदोट 26 गाते मंगल बार। इसवी संबाद देजार तेश सेक्टेमबर बारा तारिख नेपाल संबाद 1143 पिंगल नामक संबाशर सुरिय दचिनायन बर्शाडितू। भाद्र क्रिष्ण पक्षेत्र योदसीति थी असलेशा नसेत्र शिवयोग गर करन। अनन्दादियोग मां अनन्दयोग रहेको छा। आज चंद्रमां करकट राशी मां ब्रमन गरनेशान। आज अब्राण ना शाड़ेच चार बजे देखी शांच चा बजे सम्मा राहुकाल रहने भाईगाले। तेशा बदीमां संबाभ वैसमा कुनाई बनी शुबकारेगो थाला निना गरनुवला। आज प्रदोस बर्तरा हवन गरने शुबसाइद्पनी परेगो छा। काठमडो में शुरियो दै बिहाना पांज बजेरा। 38 मिनेट में भैवने शुरियास्त शांच चा बजेरा 11 मिनेट में होने छा। महत्तपण काम हरू अपुरय हुने चल्धान अधुर होने चल्धाह valtा शंपन गरनाको लागी कठेनाई उत्पन्न उत्पन उत्तंण होने शा। खर्चा को अबस्था मा बिरदी हुने चा आमदानी संकुचित भायरा जाने चाग ब्रिश राशी हुने हरु का लागी समय अनुकुल रायको देखिन चाग आजा को दिन मा पठन पाठन को र बाउदिक कारे मा शक्रियेता बढ़ेर जाने चाग मिन्थुन रासी मिथुन राशी उनेवरू कालागी मान सम्मान मिलने श, आत्मबल रात्मविश्णाः जागरी तुने श, शेवामुलक कारे हरु मां शग्रियता बढ़ने श, राजनीतिक स्यत्रका व्यक्ति हरु बाट विशेस सायुग मिलने अवस्ता रहने श, शिर्जन आत्म कारे मां समय संतान पक्षेवाट सुखप्राप्तिको योग्राय को देखींच। पाग्येबाल को राम्रो शाथ रहने श। करकट रासी हुने हरुका लागी समय मद्यम खालको रायको देखींच। नेड़ाय छेमाता के गरूं के नगरूं भनने खालको दुविदा अगरस्त अवस्थामा मन पूगने छो, लापरवाई को कारानले गरता खरी मत पुण अवस्थार गुमने डर हुने छो, सचेत भैरा अगाडी पन्नु हला, कसे को लहाई-लहाई मा कुने पनी काम नगरनु ह खर्चमा वर्दी हुने योगराय को देखिन छो, आमदानी को अवस्था मध्यम रहने छो, तेचे गरी पुराना स्वास्ते समस्था बाटा शुटकारा प्राप्त करना शकीने छा वने, बोली को सकरात्मक परेग हुने छो सिहा रासी कन्या रासी हुने हरुका लागी समय अनुकूल रायको देखिन छो, आज़को दिनमा गरियेका काम हरू सजिले संग संपाधन हुने छन, शंपनना हुने छन, बविस्यको लागी गरीने कुने कामगो जग बसाना ब्रिशिक रासी ब्रिश्चिक राशी रहने हरुका लागी आलोचना गरने हरु प्रशस्तेई भेडीनेशन कारे शेत्रमा विवाद उत्पन उनेशन आमदानीक अवस्तामा संकुचन भाहर जानेशन तेसे गरी मान सम्मानमा कमी आउनेशन आजको दिनमा आकस्मे गुरुपमा धनलाभ हुना सम्माबना पनी रहको देखीन चापने अति थी लाई स्वागत गरना पाईनेशन मित्रहरुशंगा को मिलन को योग रहको छाँ थनूरासी मकर रासी मेन रासी मेन रासी हुनेहरु कालागी आज़ा को दिन मान शुबा समसार बाता मन अलादित हुने च, प्रफुल्लीन च, नया काम, अगाडी बड़ाभुना शगि ने अवस्तार हुने च, विगध को तपाइको आजा अंतर्गत येटा 12. राशी रुमा ग्रहर को प्रभाव के कस्तर अने सा बन्ने बारेमा संक्चिब्त रूप मा तेशको जानकारी प्रस्थूत गरेंगे हुँआ। तपाइं ले ग्रह जनित, शुबा फलका, शक्रात्मक प्रभावरू आपनो जीमन मा देखना सकुन हुनेचा यती भन्दे तपाइं हरुको सबैको देन मंगल मैरावस, शुबा मैरावस, मा पनी बिदा हुँचु, नमस्कार योगेन चित्त श्य पदेन बाचाम, मलं सरीर श्य जबाइदक्यन, यप्पा करोतं प्रभरं मुनिनाम, पतंजली प्रांजली रांज तोष्मिंग। नमस्कार यहारलाई श्वागाच्छा योग शास्त्र महां, सुनी बक्षिस, यहारले बास्तु शास्त्र, जोति शास्त्र, प्रभाचन अने प्राकार का धेने चीज अरुचाहेनी स्ट्रमण गरिशापनु बाइगोच्छा। यहारलाई मेरो अनुभुती आजा परश्न गई रायेकोच्छ। आमी दुखी चाहूं, रोगी चाहूं, आमलाई लाग्सा, आमी स्ट्र, क्येईपनी च्वाईएगोच्छ। वही रायाच्छ। आमी ता देराई द्धनी मानशे रहाऊं, दनाध्य रहाऊं, क्येकोच्छ। शरीर कोच्छ। अमुक अमुक नामग़ेका ब्यगति हैरू, मलाथ थापनी छाह disp suggestedises ambigu को, नेपाल नेपाल का बनो, विश्वा का बनो, आमुक अमुक नामंग़ेका, निहां किना अरुका नाम लेनी? आमुक नामग़ेका ब्यगति हैरू? कर्णउ, खरव हुँँ, अरभ उननी चाह। शांति चायन होदा इनारे। रहा हमी अनिकस्तरी बयासं। मन्नाखरी जब महिले चायनी ऐले यो एक महिले जदी भाय योक को लास मा जान लायेगो विद्ध्यार्थी बनेरा एक महिले को अंतरात्म मानमा शरीर पनी तपेगो शाथ आठकीलो गटत रहाएचा। किन मन्नाखरी विद्ध्यान चार बजे जगन परिण रहाएचा। जगनी मनेगो उठने आखा खलने। विद्ध्यान ठ्यक्क चार बजे उठी शागे पचि आपनो विस्तार्मा इरा आते शरी एरा कराग्रे बशते लक्स्मीं करमध्य सरश्वति करमुलिथितो ब्रह्मा प्रवाते करदर्शन। करमध्य सर्श्वति करदर्शन। करमध्य सर्श्वति माझन पहर्ण। करें मूले थे तो मूल सानिया उर्ध मूला मता शाकर यहादा ब्रह्माजी भानु लगादा शवाई को दर्षन का हुँँचा हात्म हुँचा अनि हमी जब बेडबाडबनों खाडबाडबनों उच्छान बाडबनों त्यांड ताल उत्री शाकेची अनि धरती मातला हमी नम अनिते विष्णु पत्नि नमस्तोभ्यं पादपर्जा शमस्वमे अमा इजो मोग योग बेड मा योग खाट मा राती मौरेकु थे ती वाई आमे निदा उसाओने आने अमलाए ज्यान हुँचा अमलाए ज्ञान हुँचा अमलाए चईतन्य चेतना हुदाई आमे त्या न कर दिते विंदान ऊन्च मेने बातोलाओनस अनि इडूचा और थेवान अनि मौर अखना अंतरां ज्मसा उड़ा हुचा तुकोत नवरणायोग घंज ँड़ा रूड़ा, अनि फ्यान फेर न उटने बेलामे अनि शृट आब उपार्दयं पितराऊ अन तो मुडव शरीं तो आज गुरेर सुतिस तेरो चाहिने यो मुटु में बायु ले चोड़ेगो थेना बायु तेरो मुटु में चलाई रहाएगो थे हो यह सारी पंपिंग, पंप गरी रहाएगो थे हम्रो जब यो दियादान चाहिए अजुरु तिन निन अजुरु दियादान चाहिए नामगरेको बायु सारीरिमा गोमिरांच अनि त्यो हम्रोथ चेतना सानी चेतना लेक्ये बंचा बन्नागेरी मा आज तेरो जिल्लामा गवायर काम गवरे राएं तो तो त्यो जाड़ा पर्नी प्यक्ति साहिए त्यो शवाता मायता आज ऐसे सावई भान्निन है उले जनी उलेये स्टिराएश था निक्ति स्टाना और देख वहता येदाने को निन्धा निधाड प्यकतक सावता आज ड़्चेतना में अगी युट्धियर्दियो डुल्ल में तेरो जासर जाय रशना आङए नामेरे शापना ड्रहे नरहें जाह आज तीमी तिया त्यों बेड में मिर्त परेका थे। आज तीमी उठेव। दार्ती मातराई नमन गर। अमें मौ उठी। अजुरलाई में दीन भरी त्यक्षू दुख दीन चू ए बुख दीन चू ए बुदू में खंचू लओ संख्या दिरिग संख्या दिशाप पिसाप खकार जन्ने चीजारू सबई में यें त्यक्ता गर्चू तरह आमाले केई वहनों नमा मलें रच्या गरिबुशू और अब युले शुगर प्रेसर कोलिस्टर थायराइड कती कती आप रोकोताव कुनारे पाराई आई सामन्य देहराईचे दुख देखो चें किराचा बान ना करी शुगर प्रेसर कोलिस्टर मोटो पाया अब यू जब शुरिया स्वक्ति गलेचे खानी कूरा पचाहिद मिल योगलितेशो बन्चा पतंजली महाराजी के बनना जब शुरिया को शुरिया अस्ताउं संथ अस्ताई शकेछी तो शुरिया को चे पावर केंचा बनना खरी ले सुन्चा अंतियो खाना पचावनी सख्ती चाने अराश होनी रहेचा Ishurया अस्ताउं नू भनना पःलेई, Ishurय अस्ताई शके पाची सुरिया अस्ता को च बंदा पची समंध पनी खायो और तो ब्याग्ति चंहेबो निरोगी भायो सुरियास्तायक सितंप थे दशवजे अपिश भड़ाएंचा ब्यपार बड़ाएंचा उपिछ। अपिशपह वड़ाएंचा ला अपिश पाजवए अपिशो दूटे ने गभश्हाम गरे राड नव भजी आईउँचा अनि त्हाना जेनी एगारह बजी घंचा अंध्य। अबाइल चल आरा भाच्छा, मियान नवभाश्मार सुच्छा, और उस्वा स्वारीड में पत्यों कुरा पाचे न, तो न, न, पाचे के बवबन्दा करी तो उसको जनी, तो खाय को ची जारू जनी, बोष्वमा परीड़ का भाई तो भारा स्वारीड के भायो, रोगी भाय कासरी थापा हे मिया भायो हूले, मैं रोगी मै नीत, मैं 100-10 किलो। है बल्ला बल्ला स्वालिे रहाई तक्रों इन्ड→ उन्हान स्वालिया जना खाय जले इन्रानत भल्ले, प्रत पेठ ठुलों कम में तो गुरु पैठ भलने थापने। क्ट योग साधना गर्ण धानी शेकेजी, वियानन चार बजे टक्क निंदर ले छोड़चा, वेलका दस बजे पुराई क्या आर समागत होंच, निंदर लागचा, अनिते योगिन योग गरो, गुरु अरुका पाश्मा गयो, मंत्र शिद्ध मंत्र रुजाब गरो, पशिना काट अनियो, कपालभाती, नियावली, अनि एक प्रकार का प्रनाहम गरो, तो करता के उंदोर समन्ना खरी, श्वास्ता एक दम आनन, मनमा चिंता, भय त्योपने हड़च, त्याहिवा सांती र अनि द्धनी मने को चीज़बई तेहिराएच, त्याहिवा शांती और अनि द्धन करुटनिखनकी र सीम्तियो आखएच, एवड़ायो व्हज़च, यवड़ा शांती र थे अनि द्धनी, शांती मंमा जाल्रेइच, टिवड़ायो, घज़वरायो, आ épo kiedy ढखएच, कश्ध्वाजच, बहनेे देहां बग। फर भंडें और भंड़न ई अए खिलन ने नरत कर्तन कर्यादन होड़ा झाल आए बेध कर लिए हम मैं यह दोड्रान बैस्ट करण दोड्रें अन्यु लिए उन्रमन एपषे ने शांटना मोली चनुड़न धरश हड लाग्यूं अजिए वन्ति थिप्ति ओदरा यहीं कि अगुदुटर नाम ली जाता लिए ब्यत्ति को नाम ली वायन माझा भूग, माझा. हो भाजरुपन थे ही मापणी थे ही तही है, संपुर्ण कुछा भाईसक्यों. तवरावता परमात्माशंग है, क्या भाईसक्यों अदिटा येडगों, तयो तक ये ले गुरागों, तयो मल्ली गरागों. जब योग शिद्धी होंच, तव श्वास्त राम्र वनु पाइद शवन नठुलुकुर। योगो करते हें थी जब यगोटेन कोटि तव डराना मियोंच, देज लिए, स्वक्योग अरो ज्कden फिल योज को शी शमोल्च, को आठस्व 했어। बारे में तेस्था के जानकारी छ यहार दे मला शिकाएदीनो्स मपनी कोरा कागज बच्छा ही हुँ यहार गोलागी यह मनने फिरिद्द माता पितार लेकारीका में हरों भोगे जदी पनी फवन आऊं चन् सब्सक्राइब नमर टीपनोस अंठानवब पाँच दस पुनाज जीरो फेरी डबल जीरो चापनन चालीश अंठानवब एक चालीश शत्ताय तियाशी शाइशी शाइशाटी धन्यवाद आस्तरमस्कार हुआ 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 हु